Hello Friends, मेरा नाम Rahul और आपका फिर से अपने YouTube channel Target board exam में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सूचना बताने वाला हूं। ठीक है, यह सूचना जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि आपकी जो बोर्ड परीक्षा है, ठीक है, आपकी जो बोर्ड परीक्षा है वह होगी या नहीं होगी। ठीक है, जो बोर्ड परीक्षा है वह होगी या नहीं होगी, क्योंकि ज्यादातर स्टूडेंट्स का यही प्रॉब्लम है कि वो एक सोच रहे हैं कि हमारी आखिर बोर्ड परीक्षाएं होंगी कि नहीं होंगी। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि पढ़ाई कर रहे हैं पर उनके मन में यह शंका बनी हुई है कि आखिर हमारा जो board exam है वो होगा। यही सोचकर उनके मन में परेशानी है कि अगर नहीं हुआ तो हमारा हम जो पढ़ रहे हैं वह सब क्या हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। तो आज मैं इनका भी प्रॉब्लम दूर कर दूंगा। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि यह सोचकर पढ़ाई नहीं कर रहे हैं कि हमारा board exam क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, इसलिए वे पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, वे खेलने कूदने पर ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि वे समझ रहे हैं कि हमारा जो board exam है वो सरकार कैंसिल कर देगा। क्योंकि सोचने की भी बात है, क्योंकि कोरोना का केसेस बढ़ रहा है। ठीक है, एक ओमिक्रॉन नाम का वायरस भी आ गया है, उसके भी केसेस बढ़ रहे हैं और स्कूल कॉलेज भी बंद हैं, इसलिए उनका सोचना सही है कि उनका board exam नहीं हो सकता है। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार के भी स्टूडेंट्स हैं और कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं। तो आज मैं सभी के जो मन में शंका है, सभी के मन की शंका मैं आज दूर कर दूंगा कि आपकी जो बोर्ड परीक्षा है वो आखिरकार होगी या नहीं होगी। तो देखिए, आपका जो पहले, पहले मैं आप लोग को बता देता हूं कि जो आपका चुनाव है, ठीक है, जो यूपी में चुनाव है वो 10 मार्च तक उसकी सारी प्रक्रिया खत्म हो जाएगी। ठीक है, कितने दिन में, कितने तक, कब तक, तो 10 मार्च तक उसकी सारी प्रक्रिया खत्म हो जाएगी। सब मतलब सब खत्म हो जाएगा, नए हमारे जो चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री आ जाएंगे। ठीक है, तो 10 मार्च तक, 10 मार्च तक सब खत्म हो जाएगा। और उसके बाद देखिए, सब मतलब मार्च है, अप्रैल है, मई है, मतलब अब इसके आगे कुछ भी नहीं है। और सरकार इस बार board exam कैंसिल कर भी नहीं सकती, क्योंकि एक बार कैंसिल कर चुकी है। ठीक है, तो सरकार बार बार आपकी बोर्ड परीक्षा कैंसिल नहीं करेगी। तो आप यह न सोचिए कि आपकी board exam नहीं होगा। ठीक है, इस गलतफहमी को मन से निकाल दीजिए, क्योंकि मैं आज आपको बता रहा हूं कि जो आपका board exam है वो होगा। ठीक है, क्या है, होगा। मैं 100% गारंटी के साथ कहता हूं कि आपका board exam होगा। इसलिए अगर आप लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो ध्यान से पढ़िए, मन लगाकर पढ़िए, नहीं तो आपको ही पछताना पड़ेगा।
ठीक है। और हाँ फ्रेंड्स, और ज़्यादातर जो स्टूडेंट सोच रहे हैं कि हमारा बोर्ड एग्जाम नहीं होगा, हमारा जो पढ़ा लिखना है, पढ़ा लिखे जो है वो बेकार हो जाएगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। अगर नहीं भी होता है तो वो सब बेकार नहीं जाएगा, आगे चलकर वो आपको फायदा ही देने वाला है। हाँ, ठीक है। और आपका बोर्ड एग्जाम होगा, आप अच्छे तरीके से पढ़िए और नाइन्टी परसेंट मार्क्स लाइए, ठीक है, क्योंकि हमारा टारगेट भी 90 प्लस मार्क्स का है, इसलिए मन लगाकर पढ़िए। यही महत्वपूर्ण सूचना थी कि बोर्ड एग्जाम होगा कि नहीं होगा, तो मैंने क्लियर कर दिया है कि आपका जो बोर्ड एग्जाम होगा वो 100% होगा, 100% होगा ही होगा, ठीक है। क्योंकि उस बार जो दूसरी लहर आई थी उसमें कोरोना के केसेस ज्यादा बढ़े थे, बहुत ज्यादा लोगों की जानें गई थी, इसलिए कैंसिल करना पड़ा था। लेकिन इस बार उतना भी ज्यादा नहीं है, इसलिए इस बार सरकार कैंसिल नहीं करेगी, इसलिए आप लोग पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो, तो यही इस वीडियो में मुझे बताना था। आशा करता हूं कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.